हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग cooperative banks को कवर करेंगे। देखिए, जब भी एक लोकल कम्युनिटी के लोग मिलकर अपना एक बैंक शुरू करते हैं इस उद्देश्य के साथ कि ये बैंक इसी लोकल कम्युनिटी को बैंकिंग सर्विसेज प्रोवाइड करेगा, जैसे कि लोन्स, डिपॉजिट्स और दूसरी फाइनेंशियल सर्विसेज, तो इस तरह के बैंक्स को कहा जाता है cooperative banks. Cooperative society के मेंबर्स जनरली ऐसे इंडिविजुअल्स होते हैं जिनके बीच में एक कॉमन बॉन्ड होता है। फॉर एग्जांपल, ये एक कम्युनिटी में रहने वाले लोग हो सकते हैं। इसी तरह ऐसे लोग जो कि एक प्रोफेशन या ऑक्यूपेशन से जुड़े हुए हैं, ऐसे लोग भी मिलकर एक co-operative bank बना सकते हैं। कहने का मतलब ये कि cooperative banks के जो मेंबर्स होते हैं वो आपस में एक कॉमन इंटरेस्ट शेयर करते हैं। और अगर बात की जाए cooperative banks के ऑब्जेक्टिव्स की, तो इसका प्राइम ऑब्जेक्टिव होता है अपने मेंबर्स को सर्व करना और उनके इकोनॉमिक इंटरेस्ट को प्रमोट करना। किसी भी cooperative bank का गोल प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन नहीं होता। और ये cooperative banks हमारे देश में डेमोक्रेटिक पार्टिसिपेशन, फाइनेंशियल इंक्लूजन और इकोनॉमिक डेवलपमेंट को प्रमोट करते हैं और साथ ही साथ लोकल नीड्स को केटर करने में भी मदद करते हैं। एक्चुअली बात यह है कि ये cooperative banks grass root level पर अपने मेंबर्स को एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करते हैं ताकि डिसीजन मेकिंग में इनके मेंबर्स डेमोक्रेटिकली पार्टिसिपेट कर सकें। और इसीलिए हम कह सकते हैं कि कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ डेमोक्रेटिक पार्टिसिपेशन को प्रमोट करती है। अब बात करते हैं फाइनेंशियल इंक्लूजन की। एक्चुअली हमारे देश की पॉपुलेशन 140 करोड़ से भी अब ज़्यादा हो चुकी है और आज भी हमारे देश की पॉपुलेशन का एक बड़ा हिस्सा ट्रेडिशनल बैंकिंग सिस्टम के दायरे में नहीं आ पाया है। ऐसे में cooperative banks के थ्रू उन लोगों तक भी बैंकिंग सर्विसेज पहुंचाई जा रही हैं जो अभी तक बैंकिंग सर्विसेज से वंचित थे। तो इसीलिए हम कह सकते हैं कि cooperative banks हमारे देश के फाइनेंशियल इंक्लूजन के टारगेट को अचीव करने में हमारी मदद करते हैं। तो अब आप इस बात को समझ पा रहे होंगे कि जब ये cooperative banks ऐसे एरियाज़ तक बैंकिंग सर्विसेज को पहुंचाते हैं जहां तक ट्रेडिशनल सर्विसेज अभी तक नहीं पहुंच पाई हैं, तो ये उस एरिया के इकोनॉमिक डेवलपमेंट को प्रमोट कर पाते हैं क्योंकि ये अपने लोकल एरियाज़ की नीड को बेहतर ढंग से समझ पाते हैं। चलिए अब cooperative banks को कमर्शियल बैंक से कंपेयर करते हैं। कमर्शियल बैंक्स के केस में बैंक को उसके शेयर होल्डर्स ओन करते हैं और ये बैंक अपने शेयर होल्डर्स को नहीं बल्कि जनरल पब्लिक को बैंकिंग सर्विसेज प्रोवाइड कराते हैं। इसके अलावा कमर्शियल बैंक का ऑब्जेक्टिव भी इन cooperative bank से बिल्कुल अलग है। cooperative banks का गोल प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन नहीं है, जबकि कमर्शियल बैंक का गोल प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन ही होता है। चलिए एक एग्जांपल से समझते हैं कि किस तरह cooperative banks अपनी लोकल कम्युनिटी के लिए कमर्शियल बैंक से ज़्यादा बेनिफिशियल है। मान लेते हैं कि एक जगह पर 500 लोग रहते हैं और यहाँ पर एक कमर्शियल बैंक भी है। ये बैंक कहता है कि अगर आप मेरे पास अपने पैसे डिपॉजिट करते हैं तो मैं आपको 4% का इंटरेस्ट दूंगा, और अगर इन लोगों को इस बैंक से किसी भी तरह की लोन की ज़रूरत है तो वो लोन भी इनको मिल जाएगा 12% के ब्याज पर।
Now assume कि इन 500 लोगों में से 100 लोगों ने डिसाइड किया कि ये इस कमर्शियल बैंक की सर्विस लेने के बजाय अपना खुद का co-operative bank खोलेंगे। इन 100 लोगों ने एक एक लाख रुपए मिलाए और इस तरह एक करोड़ रुपए इकट्ठा करके एक co-operative bank खोल दिया। बट आरबीआई की गाइडलाइन के हिसाब से हर एक बैंक के लिए मैंडेटरी है कि वो अपने एनडीटीएल यानी net demand and time liability का कुछ परसेंटेज सीआरआर और एसएलआर की फॉर्म में रिजर्व करके रखे और उसके ऊपर जो पैसे बचे सिर्फ उसी को अपने कस्टमर्स को लोन देने के लिए यूज़ करे। अगर हम सीआरआर को 4% माने तो इसका मतलब होगा कि हमारे इस बैंक को 4 लाख रुपए कैश की फॉर्म में आरबीआई के पास रखने होंगे, जिस पर कोई भी इंटरेस्ट नहीं मिलेगा। अगर एसएलआर को 18% माने तो बैंक को 18 लाख रुपए एसएलआर सिक्योरिटीज़ की फॉर्म में इन्वेस्ट करके रखने होंगे। मान लेते हैं कि इन एसएलआर सिक्योरिटीज़ पर बैंक को एक नॉमिनल 6% का इंटरेस्ट मिलेगा, तो हम मान सकते हैं कि बैंक के पास लगभग 78 लाख रुपीस बच गए हैं, जिससे वो अपने कस्टमर्स की लोन डिमांड को पूरा कर सकते हैं। तो अब मान के चलते हैं कि इन 100 लोगों में से 25 लोगों को लोन की रिक्वायरमेंट है और इनमें से हर एक इंसान को 3-3 लाख रुपए का लोन चाहिए। बैंक ने डिसाइड किया कि हम कमर्शियल बैंक से कम इंटरेस्ट पर लोन देंगे और ये इंटरेस्ट रेट होगा 10%। तो इस पर्टिकुलर सिनेरियो में cooperative bank 75 lakh rupees का लोन दे रहा है 10% के इंटरेस्ट पर और बचे हुए लगभग 3 लाख रुपए बैंक अपने एक्सपेंसेस और मैनेजमेंट के लिए खर्च कर सकता है। तो ये हो गए बैंक्स के एक्सपेंसेस। इसके अलावा बैंक ने ये भी डिसाइड किया है कि हम अपने डिपॉजिटर्स को कमर्शियल बैंक से ज़्यादा का इंटरेस्ट रिटर्न देंगे और ये इंटरेस्ट रेट होगा 5%। तो अब अगर हम लोग यहाँ पर अपने co-operative bank की बैलेंस शीट बनाएं तो हम लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारे बैंक को लोन से प्रॉफिट हुआ है 7.5 लाख रुपीस का, एसएलआर सिक्योरिटीज़ से प्रॉफिट हुआ है 1.08 लाख रुपीस का, बैंक के जो एक्सपेंसेस हैं वो हैं 3 लाख रुपीस और डिपॉजिटर्स को जो इंटरेस्ट पे करना है वो है 5 लाख रुपीस। तो इन ऑल जो प्रॉफिट हो रहा है वो है 58,000 रुपीस का। तो हम देख सकते हैं कि इन सब लोगों ने ये जो co-operative bank बनाने का निर्णय लिया था ये काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित हुआ। इन्हें कमर्शियल बैंक के मुकाबले ज़्यादा इंटरेस्ट मिल रहा है अपने डिपॉजिटेड मनी पर। इसके अलावा जब इन्हें लोन की ज़रूरत थी तो कमर्शियल बैंक के मुकाबले इन्हें कम इंटरेस्ट रेट पर लोन मिला और सारे खर्चे करने के बावजूद अल्टीमेटली बैंक को 58,000 रुपीज़ का प्रॉफिट भी हुआ, जो कहीं ना कहीं इन्हीं सब लोगों में डिवाइड हो जाएगा एज डिविडेंड। और ये तो एक छोटा सा एग्जाम्पल था co-operative banks का। जब co-operative banks बड़े स्केल पर चलते हैं तो उनके ऑनर्स को तो ऐसे बहुत सारे बेनिफिट्स होते हैं। चलिए अब co-operative banks के स्ट्रक्चर को समझते हैं। देखिए, co-operative banks बेसिकली तीन लेवल्स पर एग्जिस्ट करते हैं। टीयर वन में हमें दो तरह के co-operative banks देखने को मिलते हैं। पहला है पीसीएस यानी primary credit society और दूसरा है यूसीबी यानी Urban cooperative bank, primary credit societies rural और अर्बन एरियाज दोनों में हो सकती हैं, बट प्राइमरीली ये रूरल एरियाज में ही बनाई जाती हैं। इनके members generally small farmers, rural artisans, agricultural labourers और दूसरे रूरल रेजिडेंट्स होते हैं। ये primary credit societies अपने मेंबर्स को क्रेडिट प्रोवाइड करती हैं, यानी इनकी ज़रूरत के हिसाब से इनको लोन देती हैं। और अगर बात की जाए अर्बन co-operative banks की, तो इनके एरिया ऑफ ऑपरेशन पर किसी भी तरह का कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है। लेकिन फिर भी हम ये कह सकते हैं कि इन जनरल ये cooperative societies rural, urban, semi urban और मेट्रोपॉलिटन एरियाज़ में बनाई जाती हैं। In fact urban cooperative societies की ब्रांचेस सिर्फ एक स्टेट में नहीं बल्कि मल्टीपल स्टेट्स में फैली हो सकती हैं। हालांकि इसके लिए कुछ रेगुलेटरी अप्रूवल्स की रिक्वायरमेंट होती है, तो अगर कोई अर्बन co-operative bank उन रेगुलेटरी अप्रूवल्स और कंडीशंस को फुलफिल करता है तो वो अपनी बैंक की ब्रांचेस मल्टीपल स्टेट्स में भी इस्टेब्लिश कर सकते हैं। और अगर बात की जाए उन कंडीशंस की जिनके बेस पर एक अर्बन co-operative bank को मल्टीपल स्टेट्स में अपनी ब्रांचेस ओपन करने का अप्रूवल मिलता है, तो ये कंडीशंस उनकी पास्ट परफॉर्मेंस से रिलेटेड हो सकती हैं, आरबीआई गाइडलाइंस कंप्लायंस से रिलेटेड हो सकती हैं और मिनिमम नेट वर्थ से रिलेटेड होती हैं। और हाँ, एक अर्बन co-operative bank के जो मेंबर्स होते हैं वो generally retail traders, salary class employees, MSMEs, small entrepreneurs और प्रोफेशनल्स जैसे कि डॉक्टर्स, लॉयर्स एटसेट्रा हो सकते हैं। अर्बन co-operative banks सिर्फ क्रेडिट फैसिलिटी नहीं बल्कि अपने मेंबर्स को मोस्टली सारी की सारी बैंकिंग सर्विसेज प्रोवाइड कराते हैं। तो ये एक मेजर डिफरेंस है primary credit society और अर्बन co-operative banks के बीच में। इसके अलावा इनके बीच में एक डिफरेंस ये भी है कि अर्बन कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ को रन करने के लिए आपको एक लाइसेंस की ज़रूरत होती है, जबकि primary credit societies को रन करने के लिए किसी भी बैंकिंग लाइसेंस की ज़रूरत नहीं होती। और हाँ, अगर कोई भी primary credit society जो किसी भी अर्बन एरिया में ऑपरेट कर रही है, अगर वो आरबीआई से बैंकिंग लाइसेंस ले ले तो वो भी एक अर्बन co-operative society की तरह ऑपरेट करना शुरू कर सकती है। अब ध्यान देने वाली बात यह है कि हर एक स्टेट के जितने भी डिस्ट्रिक्ट्स होते हैं उन डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर कई सारे UCBs और primary credit societies हो सकती हैं। और हर एक डिस्ट्रिक्ट के लिए एक district central cooperative bank होती है जो कि हर एक डिस्ट्रिक्ट में सिर्फ एक ही हो सकती है। इसके अलावा हर एक स्टेट में एक state cooperative bank भी होती है जो हर एक स्टेट के लिए सिर्फ एक हो सकती है। विद इन अ स्टेट सभी district central cooperative banks इस state cooperative bank को रिपोर्ट करते हैं। तो हमने अब तक के इस डिस्कशन में देखा कि हर एक स्टेट में एक state cooperative bank होता है जिसके अंडर में कई सारे district central cooperative banks होते हैं और हर एक district central cooperative bank के अंडर में कई सारी primary credit societies और अर्बन co-operative banks होते हैं।
और इन सब के बीच में रिलेशन ये है कि state cooperative banks का काम ये होता है कि वो सभी district central cooperative banks को अपनी फाइनेंशियल सर्विसेज प्रोवाइड कराए। District central cooperative banks का काम ये होता है कि वो अपने डिस्ट्रिक्ट के अंदर ऑपरेट होने वाले सभी प्राइमरी क्रेडिट सोसाइटीज़ और अर्बन कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ को फाइनेंशियल सर्विसेज प्रोवाइड कराए। इसके अलावा हर एक अर्बन cooperative bank का काम होता है कि वो अपने डिस्ट्रिक्ट के अंदर जो दूसरी प्राइमरी क्रेडिट सोसाइटीज़ हैं उनको फाइनेंशियल सर्विसेज प्रोवाइड कराए। यानी अगर किसी प्राइमरी क्रेडिट सोसाइटी को फाइनेंशियल सपोर्ट की ज़रूरत है तो वो ये सपोर्ट किसी भी अर्बन cooperative bank या फिर district central cooperative bank से ले सकता है। कहने का मतलब ये है कि इस हायरार्की में जो ऊपर है वो अपने से नीचे वाले cooperative banks को फाइनेंशियल सपोर्ट प्रोवाइड करा सकता है। और अगर बात की जाए इन cooperative banks के रजिस्ट्रेशन की, तो ये cooperative banks अपने स्टेट के कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ एक्ट के अंतर्गत रजिस्टर की जाती हैं। बट क्वेश्चन ये है कि अगर मैं एक cooperative bank बनाना चाहता हूँ तो मैं अपने स्टेट के कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ एक्ट के अंडर में इसको कैसे रजिस्टर कराऊंगा। कहने का मतलब कि मैं कौन से गवर्नमेंट ऑफिस में जाकर अपने cooperative bank को रजिस्टर करवा सकता हूँ। तो इस पर्पज़ के लिए जो गवर्नमेंट बॉडी है उसका नाम है रजिस्ट्रार ऑफ कोऑपरेटिव सोसाइटीज़, इसे आरसीएस भी कहा जाता है। तो बेसिकली अगर आपको cooperative bank को रजिस्टर कराना है तो सबसे पहले उसे as a cooperative society register कराना होगा विद आरसीएस। और वो आरसीएस ही है जो ना सिर्फ कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ को रजिस्टर करती है बल्कि उस पर्टिकुलर स्टेट की सभी कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ के मैनेजमेंट, एडमिनिस्ट्रेशन, रिक्रूटमेंट, अमलगमेशन और यहाँ तक कि लिक्विडेशन को भी कंट्रोल करती है। बट आपको सिर्फ कोऑपरेटिव सोसाइटी नहीं बनानी, आपको बनाना है cooperative bank. तो इसीलिए आपको बैंकिंग लाइसेंस भी चाहिए और वो मिलेगा आरबीआई से। तो इसीलिए पिक्चर में आती हैं दो और रेगुलेटिंग बॉडीज़। ये दो बॉडीज़ हैं आरबीआई यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया और नाबार्ड। आरबीआई हर एक स्टेट के cooperative banks के बैंकिंग रिलेटेड मैटर्स को रेगुलेट करती है। बट एक तरह की कोऑपरेटिव सोसाइटी जो आरबीआई के दायरे में नहीं आती है वो है प्राइमरी क्रेडिट सोसाइटी, और वो इसलिए क्योंकि उसके लिए बैंकिंग लाइसेंस की भी ज़रूरत नहीं है। बाकी सभी cooperative banks आरबीआई के दायरे में आते हैं और बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 के अंतर्गत आरबीआई इनके बैंकिंग मैटर्स को रेगुलेट करती है। नेक्स्ट है नाबार्ड। तो नाबार्ड का काम है इन cooperative banks को समय समय पर इंस्पेक्ट करना, इनकी फाइनेंशियल हेल्थ को एसेस करना और साथ ही साथ ये इंश्योर करना कि ये आरबीआई द्वारा दी गई रेगुलेशंस को कंप्लाई कर भी रहे हैं या नहीं। बट जैसा कि यहाँ पर देखा जा सकता है कि नाबार्ड सिर्फ district central cooperative banks और state cooperative banks को ही रेगुलेट करती है। इसके दायरे में अर्बन cooperative banks और प्राइमरी क्रेडिट सोसाइटी नहीं आती। ऐसा इसलिए किया गया है क्योंकि नाबार्ड इस काम को ऑल इंडिया लेवल पर करती है और अगर अर्बन cooperative banks और प्राइमरी क्रेडिट सोसाइटीज़ को भी इसके दायरे में लाया गया तो ये एक ह्यूमंगस टास्क हो जाएगा जिसको मैनेज करना एक ऑर्गेनाइजेशन के लिए पॉसिबल नहीं है।
वैसे भी अगर सिर्फ district cooperative banks और state cooperative banks को ही ठीक से इंस्पेक्ट कर लिया जाए तो इसका असर स्टेट के सभी cooperative banks पर पड़ेगा। तो इसीलिए सभी छोटी मोटी कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ को सेंट्रल लेवल पर अलग से इंस्पेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है। तो अब अगर हम इसको कंसोलिडेट करके एक टेबुलर फॉर्म में देखें तो हम देख सकते हैं कि चारों तरह की cooperative banks को आरसीएस द्वारा रेगुलेट किया जाता है। आरबीआई सिर्फ यूसीबी, DCCB और एससीबी को रेगुलेट करती है और नाबार्ड सिर्फ DCCBs और SCBs को रेगुलेट करती है। इसका मतलब ये हुआ कि UCBs के ऊपर ड्यूअल रेगुलेटरी कंट्रोल है और SCCBs और DCCBs के लिए ट्रिपल रेगुलेटरी कंट्रोल है। और यही ड्यूअल और ट्रिपल रेगुलेटरी कंट्रोल कई सारे इश्यूज़ की जड़ माना गया है। तो इन मल्टीपल रेगुलेटरी बॉडीज़ की वजह से cooperative banks में क्या-क्या प्रॉब्लम हो रही हैं, इसे हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। इंडिया की हिस्ट्री, Indian Economy और इंडियन पॉलिटी को डिटेल में कवर करने के लिए Bookstawa की प्लेलिस्ट को फॉलो कीजिए। Thank you so much for watching and supporting Bookstawa.